आज से 1.5 इयर्स पहले मैंने अपना पहला telescope लिया और सिर्फ यही नहीं, मैंने कई और भी telescope लिए, कैमरा लिए, इक्विपमेंट लिए और कई अपग्रेड करे। और ये सब मैं इसी उम्मीद में लेता हूँ कि मैं ब्रह्मांड को और भी बेहतर तरीके से देख सकूँ। और मेरा इंटरेस्ट फ़ोटोग्राफी में इतना है ही नहीं, मैं तो बस ब्रह्मांड को देखना और समझना चाहता हूँ। इसलिए मेरे नज़र में telescope सिर्फ फ़ोटो क्लिक करने का ही इक्विपमेंट नहीं है, बल्कि उससे भी खास है। जब मैंने अपना पहला telescope लिया था तब मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं इस फील्ड की इतनी गहराई में उतर जाऊंगा। इतनी गहराई कि आज हमारे पास India का बिगेस्ट एस्ट्रोफोटोग्राफी चैनल है।
खुद के मुंह से खुद की तारीफ।
इसलिए हमारे चैनल को ज़रूरत है एक बेहतरीन telescope की। हमारा पुराना telescope हमारे लिए एडवांस था, लेकिन इस फील्ड के हिसाब से नहीं। इसलिए फाइनली हमने एक एडवांस telescope बाय कर लिया है।
वेट, एडवांस telescope फिर से या फिर हमारे लिए एडवांस?
ओह बाबी, देखते हैं कितना एडवांस। वैसे कार हो या खिलौना, वो पुराना हो ही जाता है, इसलिए हमेशा नया बदलते रहना चाहिए।
telescope खिलौना नहीं है पागल।
ओह ओके ओके, ठीक है ठीक है, समझ गया। जो भी हो, अब वक्त है telescope को अनबॉक्स करने का। लेकिन अनबॉक्स करने से पहले एक बार उसके बॉक्स तो देख लें। तो देख सकते हैं ये कितने बड़े बड़े बॉक्स हैं। आप देख सकते हैं इन बॉक्स का कंपैरिजन मुझसे। ये बॉक्स बड़े हैं, मैं बड़ा हूँ, मैं छोटा हूँ, ये बॉक्स छोटे हैं, पता नहीं क्या चल रहा है, पर ठीक है, कंपैरिजन है बस। अब वक्त है इस बॉक्स को खोलने का। मैं जल्दी से रैपर हटा देता हूँ और ये खोला। बॉक्स के अंदर बॉक्स हमेशा। मैं इन सभी बॉक्सेस को बाहर निकाल देता हूँ और फिर हम इन्हें खोलेंगे। अब सब ठीक है। अब मैं सबसे पहले ये बड़ा वाला बॉक्स खोलता हूँ। नाइस, ये है ट्राइपॉड लेग्स। ये तो बहुत ही बड़े हैं। मैं इन्हें बाहर निकालता हूँ।
ओए, ये तो बहुत ही हैवी है मैन।
हाँ, ये बहुत ही भारी है और सच में ये बहुत ही सॉलिड है। और ये देखिए, ये 2 इंच के ट्राइपॉड लेग्स हैं और इनकी मोटाई देखिए। इसे कंपेयर करें पुराने वाले से, ये इसका आधा होगा। फिलहाल मैंने आपको हाथ से नाप के बता दिया है मोटाई। अभी ट्राइपॉड को साइड रखते हैं। अब दूसरा बॉक्स खोलते हैं। ओह my God, ये क्या है? मुझे यकीन नहीं हो रहा, ये क्या है? आप देखोगे तो यकीन नहीं करोगे। ये देखिए, खाली है। ये सेलेस्ट्रॉन वाले हमेशा मजाक करते हैं, पिछली बार भी इन्होंने ऐसा ही करा था। फिलहाल जो भी हो, अब अगला बॉक्स खोलते हैं। तो इसके अंदर है एक्सेसरीज ट्राइपॉड्स के लिए। इन एक्सेसरीज को बाद में देखते हैं, फिलहाल हम अगला बॉक्स खोलते हैं। ये वाला काफ़ी भारी है।
ओ, ये है काउंटर वेट और ये सच में बहुत ही भारी है। इसका एक काउंटर वेट है 5 किलो का। किलो, हाँ, उतना ही भारी जितना आप 5 किलो का आटा लाते हैं दुकान से।
सब गरीब थोड़ी नहीं है तेरे तरह।
ओके, फ़िलहाल जो भी हो, अब अगला बक्सा खोलते हैं। ये वाला बक्सा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मुझे पता है। तो ये वाओ, ये तो Celestron NexStar plus hand controller है। वाओ, यह telescope की बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसी से हम पूरे telescope को ऑपरेट कर सकते हैं। इस हैंड कंट्रोलर के अंदर 40,000 से भी ज़्यादा ऑब्जेक्ट का डाटाबेस है और भी न जाने क्या क्या है और क्या क्या फीचर होंगे। अगर आसान भाषा में समझाऊं तो ये पूरे telescope का कंप्यूटर है, यानी मैं अपने telescope को बिना लैपटॉप के भी ऑपरेट कर सकता हूँ। फ़िलहाल इसे तो हम बाद में खेलेंगे। अभी बॉक्से में कुछ इंटरेस्टिंग बचा है लग रहा है। ज़रा इस फॉर्म को हटाते हैं। इस फॉर्म के नीचे क्या है भाई? वाओ वाओ, मैं तो देख के दंग रह गया। यह मेरी उम्र से थोड़ा बड़ा है। फ़िलहाल सबसे पहले हम काउंटर वेट रॉड निकालते हैं। ये सच में बहुत ही हैवी है, बहुत हैवी। चलो इससे बाद में पिटाई कर लेंगे, सबसे पहले माउंट निकालते हैं। ये फंस गया था, अब निकल गया। ये बहुत ही भारी है। ये इसका वज़न होगा तकरीबन 8 किलो या 7 तक। और ये सच में बहुत ही कूल है, ये दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है। मैं सोच रहा हूँ ये वाला माउंट इतना भारी और बड़ा है तो जो आगे चल के मैं जो telescope लूँगा और भी एडवांस, वो कितने बड़े और भारी होंगे। फ़िलहाल telescope तो आते और जाते रहेंगे, I mean जाते तो नहीं रहेंगे, सिर्फ आएंगे ही। फ़िलहाल हम माउंट को ही जोड़ लेते हैं। माउंट को ट्राइपॉड से जोड़ने के लिए हम इस रॉड का इस्तेमाल करेंगे। हमें कुछ नहीं करना, हमें माउंट को बैठाना है और फिर रॉड को घुसा देना है। और फिर हम इसे कस देंगे और फिर इसके बाद हम एक्सेसरी ट्रे लगाएंगे। यह लगने के बाद अब हम लगाएंगे काउंटर वेट रॉड। इस रॉड को अच्छे से कसना ज़रूरी है क्योंकि यह 10 किलो का वज़न उठाने वाली है। जो भी हो, यहाँ पर एक और बक्सा रह गया है, इसमें भी लगता है काउंटर वेट है। हाँ, इसमें काउंटर वेट्स हैं। ओके, ये है केबल। ये केबल डेक एक्सेस के लिए है। ये डेक एक्सेस को माउंट से जोड़ेगी। और ये देखिए यहाँ पर कुछ और भी है। ये है मेन पावर केबल माउंट के लिए। और ये क्या, ये तो कार टाइप अडेप्टर है, यानी इसके लिए मुझे कार खरीदनी होगी मुझे। यानी मैं माउंट को तब तक इस्तेमाल नहीं कर पाऊँगा तब तक मैं कार नहीं खरीद लेता। यह तो बहुत बड़ा झंझट है। इस लैम्बोर्गिनी को चलाने के लिए एक और लैम्बोर्गिनी खरीदनी पड़ेगी।
फ़िलहाल जो भी हो, आप क्या कर सकते हैं। अब हम ये वाला बॉक्स खोलते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। यह बॉक्स जैसे ही मैंने खोला मैं हैरान हो गया। मैंने इतना बड़ा telescope आज से पहले कभी नहीं देखा था। यह सच में बहुत ही बड़ा है, शायद मेरे लिए। चलिए इसे बाहर निकालते हैं। ये बहुत ही हैवी है। ये देखिए इसका साइज़, मुझसे कंपैरिजन ये कितना ज़्यादा बड़ा है। यह telescope 8 इंच का है। 8 इंच का डॉब्सोनियन telescope भी होता है और ये उस माउंट पर टिकने वाला है। यह सच में बहुत बड़ा है। एक बार फिर से बता देता हूँ, ये 200 mm डायामीटर का अपर्चर का telescope है और इसकी फोकल लेंथ है 1000 mm। जी हाँ। ओके, फ़िलहाल जो भी हो, मेरे ख्याल से अब वक्त है telescope को माउंट पे लगाने का। लेकिन इससे पहले हमें माउंट पे कुछ लगाना होगा। ये है डब टेल माउंटिंग प्लेट, जिसमें अटैच है ट्यूब रिंग। यही वो चीज़ है जिसकी मदद से telescope माउंट पर टिक पाएगा। ओके, तो अब ये सेट है। अब वक्त है ट्यूब को लगाने का। ये बहुत भारी है, इसलिए ये काम अकेले करना बहुत मुश्किल है। मुझे लगता है अब ये सही जगह पर है। अब मैं इसे लॉक कर देता हूँ। और अब ये देखिए, ये अब बिल्कुल परफेक्ट शेप में है। ये सच में अच्छा लग रहा है। अरे हाँ, याद आया, इसके साथ कुछ बॉक्स मिले थे, उन्हें खोलते हैं। तो इस बॉक्स के अंदर कुछ एक्सेसरीज़ निकले हैं और इस बॉक्स के अंदर तो बॉक्सेस ही बॉक्सेस हैं। लगता है इन बॉक्सेस के अंदर एक्सेसरीज़ हैं फाइंडर स्कोप के लिए और आई पीस हैं और कुछ अडेप्टर्स भी हैं। और इस बॉक्स के अंदर है फाइंडर स्कोप। और मुझे यकीन नहीं हो रहा ये फाइंडर स्कोप काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। मुझे लगा था ये चीप प्लास्टिक का होगा, लेकिन ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है। ये बहुत हैवी भी है वैसे। ओके, तो मैं इस फाइंडर स्कोप को लगा देता हूँ telescope से। इसे लगाना तो काफ़ी आसान है। ओके, तो फाइनली असेंबली कंप्लीट होती है और आप देख सकते हैं ये है मेरा पुराना telescope और ये है बड़ा वाला। आप इन दोनों का कंपैरिजन देख सकते हैं। ये telescope बहुत बड़ा है और काफ़ी भारी भी है। और हाँ, ये भारी है तो एक बार मैं इसे उठा के देखता हूँ। क्या मैं इसे उठा पाता हूँ? नहीं, ये नहीं होगा, ये बहुत भारी है, इसे तो मैं हिला भी नहीं पाया। चलो कोई नहीं, फिलहाल मैं इस telescope को बैलेंस कर लेता हूँ, फिर मैं आपको telescope पास से दिखाऊंगा। ओके, तो अब ये telescope बैलेंस हो गया है। अब मैं आपको telescope दिखाता हूँ। तो शुरुआत हम फोकसर से करते हैं। यह फोकसर मेरे पुराने वाले फोकसर से बेहतर है क्योंकि इसमें लॉक करने का भी ऑप्शन है, ताकि कोई भी चीज़ अपनी जगह से हिले ना। चीज़ से मेरा मतलब कैमरा या आई पीस। वैसे हाँ, आई पीस से याद आया, इस telescope में 2 इंचीज़ के आई पीस लग सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि 2 इंचीज़ के आई पीस और बार्लोस बहुत ही महंगे हैं। ये देखो, ये देखो, ये भी देखो, भाई इतने में एक नया telescope आ जाएगा। हाँ, क्या कर सकते हैं, ले मुझे लेना तो पड़ेगा। अभी हमें एक बार्लो लेना होगा इसके लिए, और एक आई पीस तो मैं लूँगा ही लूँगा। और हाँ, सिर्फ यही नहीं, आप शायद कुछ भूल गए हैं, एस्ट्रोफोटोग्राफी में सिर्फ यही चीज़ें नहीं चाहिए होती।
फ़िल्टर नाम की भी कोई चीज़ होती है। ये फ़िल्टर काफ़ी ज़रूरी होते हैं और हमें ये सब फ़िल्टर चाहिए ही चाहिए, ये ज़रूरी होता है। और आप तो देख ही सकते हैं ये फ़िल्टर कितने ज़्यादा महंगे हैं, लगता है ये सोने के बने हैं। ये और भी ज़्यादा महंगे हो जाते हैं अगर इनका साइज़ बढ़ जाता है, जैसे कि 2 इंच। और हाँ, आपके दिमाग में शायद चल रहा होगा ये फ़िल्टर क्यों ज़रूरी हैं, कैसे काम करते हैं, इनका क्या इंपॉर्टेंस है। तो ये सब मैं आंसर किसी और वीडियो में दूंगा, मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा। फ़िलहाल जो भी हो, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। फ़िल्टर आई पीस तो छोड़ो, अभी हमारे पास telescope की सबसे मेन चीज़ ही नहीं है, वो है कैमरा। ये जो कैमरा आप देख रहे हैं ये telescope का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है और यही हमारे पास नहीं है। वैसे ये कैमरा इम्पोर्टेंट क्यों है, हम पुराना कैमरा इस्तेमाल क्यों नहीं कर सकते, अगर आपको ये सब जानना है तो मेरी पुरानी वीडियो देखिए, ये वाली। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बता दूं, ये कैमरा बहुत ही महंगा है। हम इस कैमरा को ले सकते थे, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना पहले telescope को अपग्रेड करा जाए, इसलिए अब हमारे पास बजट नहीं बचा है इस कैमरे के लिए, यानी कैमरे को बाय करने में हमें थोड़ा वक्त लगने वाला है। लेकिन आपके सपोर्ट से हम इस वक्त को कम कर सकते हैं, हम इस कैमरे को और भी जल्दी बाय कर सकते हैं अगर हमें आपका सपोर्ट मिलता है।
क्या रे भिकमंग्या, हाँ हलवा है क्या? दिहाड़ी लगा जा।
इसलिए आज से कुछ हफ्ते पहले हमने फ़ंड प्रोग्राम स्टार्ट करा था इस कैमरे के लिए और हमें फ़ंड मिलना स्टार्ट हो गया है। अभी तक हम 4.5% फ़ंड जमा कर चुके हैं। हाँ, अभी मंजिल थोड़ी दूर है, पर मुझे यकीन है हम वहाँ ज़रूर पहुँच जाएंगे। और हाँ, एक और बात, जिन्होंने भी हमारे चैनल को सपोर्ट करा है उन्हें हम सॉर्ट आउट देते हैं वीडियो के एंड में। ओके, तो मैं कहा था, हम फोकसर की बात कर रहे थे, हम कहाँ से कहाँ पर आ गए पता ही नहीं चला। चलो जो भी हो, अब मैं आपको इसका मिरर दिखाता हूँ। पहले इस कैप को हटाएंगे और ये देखिए, तो जी हाँ, ये मिरर है। ये telescope की सबसे इम्पोर्टेंट और महंगी चीज़ है। ये मिरर कोई आम मिरर नहीं है, ये पैराबॉलिक मिरर है और आप देख सकते हैं ये कितना बड़ा है। ओ, इसके बीच में देखिए एक डॉट भी है जो कि कॉलिमेशन में हेल्प करेगा। फ़िलहाल जो भी हो, आइए हम माउंट को देखते हैं। तो माउंट में आपको कई सारे पोर्ट्स दिखाई दे रहे होंगे, auto guiding, ADX, hand controller ports. ये ADX port दिए गए हैं ताकि आप सेलेस्ट्रॉन के और भी कई सारे एक्सेसरी आते हैं, आप उन्हें उससे कनेक्ट कर सकते हैं। और जाहिर बात है वो भी बहुत ही महंगे होंगे। ओके, तो माउंट के इस तरफ आते हैं। यहाँ पर आपको एक कैप दिखेगी, पहले आप उसे हटाएंगे और माउंट के पीछे भी आपको एक कैप दिखेगी और इसे हटाते हैं और आप देख सकते हैं बीच में कितना बड़ा छेद हो गया है। असल में ये छेद है पोलर स्कोप लगाने के लिए और इसके आगे आप साथ में पोल मास्टर को भी जोड़ सकते हैं। पोल मास्टर बहुत ही ज़रूरी एक्सेसरी है जो मुझे लेना है, वो पोलर अलाइनमेंट में हमारी बहुत मदद कर सकती है। फ़िलहाल जो भी हो, हम आगे बढ़ते हैं।
नीचे बढ़ते हैं। नीचे है अज़ीमुथ एडजस्टर नॉब और पीछे है अल्टीट्यूड एडजस्टमेंट नॉब। यह दोनों नॉब हमारा काम आसान कर देंगे पोलर अलाइन करने के वक्त। और आगे बढ़े तो ज़्यादा कुछ समझने लायक है नहीं, बस आपको दो डब्बे दिखेंगे जिसमें मोटर्स हैं और बाकी सब आप लुक देख ही सकते हैं माउंट का। ओके, तो अब वक्त है चलाने का। हमने बहुत खोल लिया, देख लिया, छू लिया, अब इसे चला के तो देखें ये कैसे चलता है। ओ, ये तो मैं भूल ही गया था, हमें कार चाहिए पहले, तभी तो हम इसे चला पाएंगे। ओके, तो मैंने एक कार ऑर्डर कर दी है, वो 2 दिन के अंदर पहुंच जाएगी। यानी 2 दिन तक ये माउंट ऐसे ही पड़ा रहेगा और मैं इसे सिर्फ देखता रहूँगा, चला नहीं पाऊँगा।
Ich grolle nicht, und wenn das Herz auch bricht, ewig verlorenes Lieb.
2,000 years later.
Okay, तो कुछ पार्सल आया है, देखते हैं क्या है ये। ओ, ये तो अडेप्टर है। तो जी हाँ, मैंने कोई कार ऑर्डर नहीं करी थी, मैंने ये अडेप्टर ऑर्डर करा था। ये अडेप्टर पड़ा हमें 1000 का। अगर ये लोग telescope के साथ अडेप्टर ऐड कर देते तो मुझे इतना इंतज़ार नहीं करना पड़ता। खैर छोड़ो, अब वक्त है इस माउंट को चलाने का। तो सब कुछ ठीक है, आप पावर ऑन करते हैं। लाइट आ गई है। तो ये सब सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, मैं जल्दी जल्दी सिलेक्ट कर लेता हूँ। और ये देखिए, ये काम कर रहा है। वाह, ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। ओके, तो अब हम आगे बढ़ सकते हैं। अब मैं सबसे पहले सॉफ्टवेयर और ड्राइवर सेटअप कर रहा हूँ अपने लैपटॉप में, ताकि हम इस माउंट को ऑपरेट कर सकें। और ये देखिए।
Mars. Acquiring object. Mars.
Okay, तो हमारा सॉफ्टवेयर सेटअप कंप्लीट होता है। मेरे ख्याल से अब वक्त है telescope, काउंटरवेट सब लगा कर चलाने का। ओके, तो सबसे पहले मैं इसे स्लो स्पीड पे चलाता हूँ। नाइस, स्मूथ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अब वक्त है फुल स्पीड पे चलाने का। नाइस, आवाज़ कमाल की है, शायद मेरे लिए।
Okay, तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस telescope की हाइट, मेरी हाइट कम नहीं है, असल में इस telescope की हाइट ज़्यादा है। आप सोच रहे होंगे मैं अपने पुराने telescope से बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गया हूँ, इतना ज़्यादा कि मैंने डिप्रेशन में आके इस telescope को ख़रीद लिया। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लें, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये फैसला होशो आवाज़ में लिया गया है, इसलिए आप चिंता मत करें। ये चीज़ मैंने ना लोन पे ली है ना EMI पर। मैं हमेशा जो भी लेता हूँ वो चीज़ डायरेक्ट ही लेता हूँ, इसलिए आप बेफिक्र रहें। मैंने बहुत मेहनत करी है तभी ये मेरे पास आज है। तो हमने एडवांस VX ले लिया है। तो आप सोच रहे होंगे हमने एक एडवांस माउंट लिया है यानी एडवांस telescope. तो जी नहीं, एस्ट्रोफोटोग्राफी की दुनिया में या astronomy की दुनिया में ये telescope भी एडवांस नहीं है। जी हाँ, ये कड़वा सच है। इस माउंट और इस telescope की भी कुछ लिमिटेशन है, इसलिए हम फ्यूचर में भी और बड़े और एडवांस telescope बाय करेंगे और हम और भी जल्दी जल्दी अपग्रेड और नए telescope लेंगे अगर आपका सपोर्ट मिलता है। और मैं तो पूरी कोशिश कर ही रहा हूँ। कोशिश क्या, पिछले एक साल में हम यहाँ से यहाँ पर आए हैं, मात्र एक साल में, तो ये एक बड़ी बात है। आज से एक साल पहले मुझे पता भी नहीं था कि एस्ट्रोफोटोग्राफी क्या होती है, और आज से एक साल बाद हमारे पास ये है। आप सोच रहे होंगे मैंने थप्पड़ वाला क्यों बना रखा है, तो असल मैंने यहाँ पर माइक लगा रखा है, इसलिए मैंने यहाँ पर माइक लगा रखा है। अभी हमारे पास एक वायरलेस माइक नहीं है, तो इसलिए मैंने इसे यहाँ पर लगा रखा है और एक चाटा वाला बना रखा है। ओके, तो इससे पहले हम telescope को Test करने जाए उससे पहले हमें telescope को तैयार करना होगा, जैसे कि कॉलिमेशन। कॉलिमेशन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप परफेक्ट फोकस अचीव कर पाए। वैसे ये कैसे करते हैं आप मेरी ये वाली वीडियो देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होगी। तो मैं कॉलिमेशन कर रहा हूँ अपनी पुरानी टेक्निक से, जो कि बहुत ही अच्छी टेक्निक है, लेकिन वो टाइम कंज्यूमिंग है। बदकिस्मती से मैं कॉलिमेटर का इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि वो ख़राब हो गया है, वो भी बंदरों की वजह से। खैर क्या कर सकते हैं, मैंने आधे घंटे लगाकर अपने telescope को कॉलिमेट कर लिया है और आप देख सकते हैं ये कितना परफेक्ट है। तो हमने कॉलिमेशन कर लिया है। अब मैं आपको एक प्रॉब्लम के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि थोड़ी बड़ी है। इसे समझने के लिए आप telescope का बैरल देखिए। इसमें आप 2 इंच की आई पीस लगा सकते हैं और एक अडेप्टर लगाकर आप 1.25 की भी आई पीस लगा सकते हैं। लेकिन 1.25 के साथ एक प्रॉब्लम है और वो है लाइट ब्लॉकेज का। जी हाँ, 1.25 की आई पीस लगाने से या कैमरा लगाने से कुछ लाइट ब्लॉक हो जाती है जो कैमरे के सेंसर या आई पीस में नहीं पहुंच पाती। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कुछ लाइट अडेप्टर से टकरा कर ब्लॉक हो गई है जो कि कैमरे के सेंसर तक नहीं पहुंच पा रही है।
इसका नुकसान ये है कि आपका telescope छोटा हो जाता है, यानी वो हो 8 इंच का, लेकिन बिहेव वो करेगा 6 या 7 इंच के जैसे। वैसे इसके कई और भी नुकसान हैं, लेकिन इस वीडियो में हम उनकी बात नहीं करेंगे, ये वीडियो लंबी हो जाएगी। बदकिस्मती से इस प्रॉब्लम का भी मेरे पास कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यही है कि मैं जल्दी से 2 इंच का कैमरा खरीदूँ और 2 इंच का आईपीस खरीद लूँ और बारलोस भी, तभी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। ओके, तो ये तो बात करी हमने telescope की। अब बात करते हैं माउंट की। माउंट में भी एक प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम तो माउंट के साथ ही आई है फ्री में। प्रॉब्लम को समझने के लिए आप ये देखिए, मैंने माउंट की डेक ऑन RA access को खोल रखा है और यहाँ पर आप उसके सभी गियर्स को देख सकते हैं। और आप जैसे कि देख सकते हैं इसमें कोई बेल्ट सिस्टम नहीं है, इसमें ओनली गियर्स हैं। इन गियर के साथ प्रॉब्लम ये है कि ये बैकलैशेस देते हैं। बैकलैशेस क्या होता है, आप ये डायग्राम देखिए। ये बैकलैशेस होता है गियर्स के बीच में डिस्टेंस के कारण। अगर आप गियर्स को एक ही डायरेक्शन में यूज़ करते हैं तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर आप डायरेक्शन चेंज करते हैं तब ये बैकलैशेस आने लगेंगे। यह बैकलैशेस कैसे इफेक्ट डालते हैं आपके माउंट की परफॉर्मेंस पर और एस्ट्रोफोटोग्राफी पर, ये एक अलग विषय है, इसे हम आने वाले वीडियो में कवर करेंगे। फ़िलहाल मैं बैकलैशेस को ख़त्म तो नहीं कर सकता बिल्कुल, लेकिन मैं काफ़ी हद तक कम ज़रूर कर सकता हूँ। ऐसा करने के लिए मुझे पहले मोटर को ढीला करना होगा और गियर्स को जितना हो सके उतना करीब लाना होगा एक दूसरे के, यानी मुझे उस गैप को भरना होगा। मैं उसे पूरी तरह तो नहीं भर सकता, लेकिन उसे कम ज़रूर कर सकता हूँ। ओके, तो आप देख सकते हैं मैंने बैकलैशेस को कम कर दिया है और अब आप देख सकते हैं इनके बीच में बहुत ही कम डिस्टेंस है। डिस्टेंस होना भी ज़रूरी है ताकि ये गियर आराम से घूम सके, लेकिन इतना भी नहीं। यह करने के बाद बैकलैशेस ख़त्म तो नहीं होंगे, पर काफ़ी हद तक कम ज़रूर हो जाएंगे, लेकिन होंगे ज़रूर। इसलिए हम जल्दी ही एक और एडवांस telescope बाय करेंगे। हम हमेशा अपग्रेड करते रहेंगे अपने इक्विपमेंट में, इसलिए आप सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना, ये बहुत सपोर्टिव होगा हमारे लिए।
Be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.
Come and fly away with me.
Okay, तो हमने अपने telescope को सेटअप कर लिया है और रफली पोलर अलाइन भी कर दिया है। अब वक्त है अंधेरे का, लेकिन इससे पहले मैं सोच रहा हूँ फाइंडर स्कोप को अलाइन कर लूँ। फाइंडर स्कोप अलाइन करने के बाद मैंने सोचा क्यों ना मून देखा जाए telescope से, वो भी अपनी आँखों से। और मून देखने के बाद मैं हैरान रह गया। मैंने मून को इतना क्लियरेस्ट आज तक नहीं देखा था। मैं हर एक डिटेल साफ देख पा रहा था। और मैंने क्या देखा, मून कैसा दिख रहा था, कितना क्लियर दिख रहा था, ये सब मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा। फ़िलहाल जो भी हो, मेरे ख्याल से अब वक्त है इस telescope को पोलर अलाइन करने का। और इस telescope को पोलर अलाइन करना बहुत ही आसान है सॉफ्टवेयर के ज़रिए। ये कैसे करते हैं मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। हम आ गए हैं सेलेस्ट्रॉन के एडवांस सॉफ्टवेयर में और यहाँ पर आप सारा इंटरफेस देख सकते हैं। ओके, सो सबसे पहले हम एक स्टार सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करते ही ये telescope को स्लू कर देगा उसी स्टार की तरफ। ओके, तो अब हम रफली उस स्टार की तरफ पॉइंट कर रहे हैं, लेकिन वो स्टार इस वक्त हमारे telescope से नहीं दिख रहा है, ना कि गाइड स्कोप से भी। तो हमें मैनुअली उसे उस तरफ ले जाना होगा। ये देखिए, ये स्टार आ गया है। अब मैं इसे सेंटर में कर देता हूँ। सेंटर होने के बाद मैं सॉफ्टवेयर में आऊँगा और वहाँ पर भी सेंटर कर दूँगा उसे। यह करने के बाद आपको इस प्रोसेस को दोबारा दोहराना होगा, यानी मैं फिर से एक और स्टार सिलेक्ट करूँगा और फिर telescope उस तरफ स्लो होगा और आपको फिर उसे सेंटर में करना होगा मैनुअली। और सेंटर होने के बाद आपको सॉफ्टवेयर में भी सेंटर करना होगा। यह प्रोसेस आपको 3 बार रिपीट करना होगा या उससे ज़्यादा। तो आप देख सकते हैं ये प्रोसेस मैंने 4 बार करा है ताकि एक्यूरेसी बढ़ जाए। और फिर ये सब करने के बाद सॉफ्टवेयर खुद ही पता लगा लेगा कि कितने डिग्री का एरर है आपके पोलर अलाइनमेंट में। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको बस नॉब को एडजस्ट करना होगा और स्टार को सेंटर में लाना होगा। यह थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन आप जितना एक्यूरेटली करेंगे ये काम, पोलर अलाइनमेंट उतना ही अच्छा होगा।
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me, is anybody there?
Okay, तो अब वक्त है मेरे ख्याल से कुछ ऑब्जेक्ट देख लेने का और दिखा लेने का। तो मैंने इस वक्त तो पूरा मून देख लिया है इस telescope से और कमाल का नज़ारा था। मून की वीडियो मैं एक अलग से बनाऊंगा अगली वीडियो में। फ़िलहाल मैं आपको कुछ डीप स्काई ऑब्जेक्ट दिखा देता हूँ। तो मुझे लगता है ये वाला ऑब्जेक्ट ठीक है, ये है ग्रेट स्टार क्लस्टर। चलिए अपने telescope को इसकी तरफ घुमाते हैं। वेट कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, अभी यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है। हाँ आ गया, वाह, ये देखिए तारों का झुंड। मैं एक्सपोजर थोड़ा बढ़ा देता हूँ और इसे सेंटर में भी कर देता हूँ। वाह, देख सकते हैं ये कमाल का लग रहा है। यह जो क्लस्टर आप देख रहे हैं ये 22 लाइट ईयर्स दूर है और इसमें 100 ऑफ 1000 से भी ज़्यादा स्टार हैं, वो भी मात्र 140 लाइट ईयर्स के रेडियस में। तो आप सोच सकते हैं ये काफ़ी डेंस एरिया है स्टार से भरा हुआ, और जहाँ इतने सारे स्टार हो वहाँ पर पॉसिबिलिटी तो होगी लाइफ की। और मैं तो 100% श्योर हूँ, ऑफ कोर्स वहाँ पर लाइफ है, वहाँ पर एलियंस हैं, वो शायद हमें भी देख रहे होंगे। आप सोच रहे होंगे मैं कैसी पागल वाली बात कर रहा हूँ, तो आप मुझे पागल कहिए, मैं तो 100% श्योर हूँ वहाँ पर लाइफ है। और सिर्फ मैं ही नहीं, ये बात साइंटिस्ट भी मानते हैं। इसलिए 1974 में साइंटिस्ट ने इस क्लस्टर की तरफ एक मैसेज भेजा था, एक एलियन मैसेज। उस हिस्टोरिक मैसेज को आर्चीवो मैसेज कहा गया क्योंकि उसे आर्चीवो नाम के रेडियो telescope ने भेजा था। उस मैसेज में हमारे बारे में कई सारी इन्फॉर्मेशन थी, जैसे human race, earth position, DNA, atomic numbers और वगैरह वगैरह। ये मैसेज कुछ ऐसा दिखता है। ऑफकोर्स ये इसका डीकोड वर्जन है। ये मैसेज रेडियो में भेजा गया था, यानी बाइनरीज में। वैसे अगर आपको जानना है कि इस डायग्राम में क्या क्या बना है तो आप ये डायग्राम देखिए, इसमें आपको सब समझ में आ जाएगा कि कौन सी चीज़ क्या है और कलर का मतलब क्या है। ओके, तो इस मैसेज को 50 साल होने वाले हैं भेजे हुए, और अब तक तो वो वहाँ पर पहुँच गया होगा क्योंकि 22 साल लगे उसे वहाँ पहुँचने में। तो अभी तक रिप्लाई आया या नहीं? तो मैं कहूँगा शायद हमें रिप्लाई मिला, वो भी मैसेज भेजने के ठीक 21 साल बाद। जी हाँ, मात्र 21 साल के अंदर रिप्लाई आ गया, faster than speed of light. और ये रिप्लाई इन्होंने क्रॉप सर्कल के रूप में दिया। यह क्रॉप सर्कल telescope के एकदम करीब ही बना है, ठीक यहाँ पर। पता नहीं इन्होंने कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करा है हमें रिप्लाई करने के लिए। वैसे जो मैसेज उन्होंने भेजा था वो ये है। ये मैसेज कुछ हद तक पिछले मैसेज जैसा ही दिखता है, बस इसमें कुछ चीज़ें अलग हैं। क्या पता ये रियल हो या फेक। वैसे मुझे तो ये मजाक लग रहा है किसी का। फ़िलहाल जो भी हो, मुझे लगता है हमें आगे भी मैसेज भेजते रहना चाहिए और अपनी आफत खुद बुलाते रहना चाहिए। ओके, तो टॉपिक पे वापस आते हैं। वैसे बता दूं, ब्रह्मांड में अनंत चीज़ें हैं एक्सप्लोर करने के लिए। हम इतना कुछ देख सकते हैं telescope से कि मैं आपको बता नहीं सकता। इसलिए मैं कहूँगा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपकी अंत लाइफ तक आपको अनंत ऑब्जेक्ट दिखाता रहूँगा, चाहे मेरी लाइफ का अंत हो जाए।
हाँ हाँ, ये तो बस एक मजाक है। ये चैलेंज कब तक चलेगा ये मुझे नहीं पता। ये पूरी तरह आपके ऊपर है कि आप इस चैनल को कितना सपोर्ट करते हैं, क्योंकि ये चैनल सिर्फ आपके प्यार से चल रहा है। इसलिए आप सब्सक्राइब और लाइक करिए ताकि मैं मोटिवेटेड रहूं वीडियो बनाने के लिए। फ़िलहाल जो भी हो, मुझे लगता है हमें कुछ कैप्चर करना चाहिए, यानी एस्ट्रोफोटोग्राफी कर लेनी चाहिए। इसलिए मैं जोबो का कैमरा निकाल रहा हूँ क्योंकि उसमें गेन्स बहुत ज़्यादा हैं, और मैं लगा रहा हूँ DSLR। मेरा प्लान है कि मैं गैलेक्सी को कैप्चर करूँ, और वो कौन सी गैलेक्सी है ये मैं आपको बाद में बताऊँगा। और हाँ, ये सब भी Test का हिस्सा है, इसलिए मैं telescope को सेटअप करके यहाँ से चलता हूँ, ये अपना काम करता रहेगा। मैंने ऑटो गाइडिंग ऑन कर दी है और DSLR में सीक्वेंस सेट कर दिया है ताकि वो अपने आप ही एक्सपोज़र लेता रहे। तब तक मैं क्या करूँ, मैं तो बस telescope को देख ही सकता हूँ यहाँ से और नज़र रखूँगा।
Calling out Mayday. Calling out Mayday.
ओह, सुबह हो गई। ओह नो, बल्कि हमारे एक्सपोज़र कंप्लीट भी नहीं हुए थे। गैलेक्सी को ठीक से कैप्चर करने के लिए हमें तकरीबन 10 घंटे का एक्सपोज़र चाहिए और यहाँ पर 1 घंटे का भी पूरा नहीं हुआ है ठीक से। यानी मुझे अपने telescope को 10 घंटे उस गैलेक्सी की तरफ पॉइंट करना होगा, तब जाके हमें उतनी डिटेल मिलेगी कि हम गैलेक्सी को देख सकें। फ़िलहाल क्या कर सकते हैं, सुबह तो होती ही होती है। अब मुझे कल फिर आना होगा और फिर से अपने telescope को पॉइंट करना होगा उस गैलेक्सी की तरफ। इसलिए मैं सोच रहा हूँ क्यों ना अपने telescope को यहीं पर ही छोड़ दिया जाए बिना हिलाए, ताकि हमें अगली बार telescope को सेटअप करने की ज़रूरत ना पड़े और हम एक्सपोज़र लेना स्टार्ट भी कर दें। हालांकि ये फ़ैसला लेना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल है क्योंकि पिछली बार जो हुआ था वो मुझे आज भी याद है, लेकिन मुझे रिस्क तो लेना ही पड़ेगा अगर मुझे अपना टाइम बचाना है। ओके, तो मैं telescope को तैयार करने ही वाला था, तभी अचानक से मुझे आसमान में कुछ दिखा और मुझे नहीं पता वो चीज़ क्या है।
पता नहीं आप फ़ोन के कैमरे से ठीक से देख पा रहे हैं, पर वो ये है वो चीज़। आपको सिर्फ ये डॉट दिखाई दे रही है, पर मुझे इसका आकार दिख रहा है और मेरे इंफ्रारेड कैमरे से ये कुछ ऐसा दिख रहा है। ऑफकोर्स ये स्टार की तरफ दिख रहा है, लेकिन मैं इसे अपनी आंखों से साफ देख पा रहा हूँ। यह जो भी चीज़ है आसमान में होवर कर रही है और अपनी पोजीशन बहुत ही धीरे धीरे बदल रही है। और लाइट एमिशन की बात करें तो इससे रोशनी निकल रही है थोड़ी सी, लेकिन ज़्यादा नहीं निकल रही। इस ऑब्जेक्ट से इतनी लाइट तो निकल ही रही है कि हम इसे अंधेरे आसमान में देख सके। अरे हाँ, आइडिया, क्यों ना मैं इसे अपने telescope से देखूं। मैं जल्दी से एक telescope लेकर आता हूँ भागकर। ओके, तो मैं telescope ले आया। अब मैं इसे जल्दी से देखता हूँ। हाँ, इसे फोकस और ट्रैक करना मुश्किल था, लेकिन मैंने कैसे ना कैसे कर लिया और आखिरकार मैंने इसका सही आकार देख ही लिया। ये शायद रेक्टेंगुलर शेप की है। यह शायद कोई खिलौना या पतंग हो सकती है, लेकिन पतंग रात के आसमान में ऐसी नहीं दिखती जहाँ तक मुझे पता है। जो भी हो, ये चीज़ क्या है ये मैं आप पे छोड़ता हूँ। फ़िलहाल मैं आपको इसका एक टाइम लैप्स दिखाता हूँ जिसे मैंने अपने कैमरे से बनाया है। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये ऑब्जेक्ट किस तरह होवर कर रहा है और इसमें आप इसका कलर भी देख सकते हैं। वैसे हाँ, ये जिस तरह होवर कर रहा है ये पतंग हो सकती है, पर मैं 70% श्योर हूँ। खैर जो भी हो, हम telescope को तैयार करते हैं। हमें जल्दी से कैप्चरिंग स्टार्ट कर देना चाहिए। ओके, तो आधा घंटा बीत गया है और सेटअप कंप्लीट होता है और इस वक्त हम ऑटो गाइडिंग कर रहे हैं और हमारा telescope पॉइंट कर रहा है उसी गैलेक्सी की तरफ। तो आप देख सकते हैं ये है DSLR। ओ ये देखिए, मच्छर DSLR को काट रहे हैं। कितने बेवकूफ़ मच्छर हैं। वैसे जो भी हो, इस वक्त हम तकरीबन 6 मिनट का एक्सपोजर ले रहे हैं DSLR से। देखते हैं हमें क्या दिखता है। अभी तो मैं सिर्फ वेट ही कर रहा हूँ एक्सपोजर का। वैसे हाँ, मच्छर सिर्फ DSLR को ही नहीं काट रहे, वो telescope को भी काट रहे हैं, लैपटॉप को भी काट रहे हैं, यहाँ तक तो मुझे भी काट रहे हैं, हर जगह। आप देख सकते हैं क्या हाल कर दिया है मेरे हाथ का। खैर जो भी हो, लगता है एक्सपोजर पूरा होता है। देखते हैं हमें क्या मिला है। ये तो ओरायन नेबुला है, ये तो मैंने पहले कैप्चर करा था मेरे पुराने telescope से। फ़िलहाल ढूंढते हैं। ये देखिए, यहाँ पर कितने सारे स्टार आ गए हैं। पहले यहाँ पर कुछ भी नहीं था, अब यहाँ पर बहुत कुछ है। और इसके सेंटर में है वो गैलेक्सी, और वो काफ़ी फेड गैलेक्सी है, इसलिए हम उसका कोर भी ठीक से देख नहीं पा रहे हैं।
इसलिए अगर हम उस गैलेक्सी को देखना चाहते हैं सही से तो हमें 10 घंटे का एक्सपोजर चाहिए। यानी आगे का काम telescope खुद करेगा, मुझे बस नज़र रखनी है। लेकिन आसमान ठीक नहीं लग रहा है। ठीक क्या, आप देख सकते हैं आसमान में कितने सारे बादल आ गए हैं। मुझे कैप्चरिंग रोकनी पड़ेगी। और सिर्फ इतना ही नहीं, मुझे लगता है बारिश आ सकती है। आसमान के लक्षण मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहे हैं, इसलिए मुझे सब कुछ हटाना होगा। लेकिन मैं telescope नहीं हटा सकता, ये बहुत ही भारी है और मैं इसे हिलाना भी नहीं चाहता। अगर मैंने ऐसा करा तो मुझे telescope को अलग करना पड़ेगा, यानी मुझे हर एक पार्ट को अलग कर कर उसे वापस से नीचे ले जाना होगा। यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ, मैं ऐसा करना नहीं चाहता। मुझे लगता है मुझे telescope को कवर कर देना चाहिए। यह जो कवर है ये वाटरप्रूफ कवर है, वो भी बाइक के लिए, लेकिन मैं इसे telescope कवर कर रहा हूँ, Lamborghini telescope.
What did you say, nigga?
हाँ, ये मजाक का वक्त नहीं है, बारिश हो सकती है, बारिश, पता है ना, पानी गिर सकता है। इसलिए मुझे इंश्योर करना होगा कि कहीं पर भी एक बूंद ना जाए, क्योंकि ये बाइक नहीं है, ये सच में telescope है। वैसे मुझे बारिश से डर तो है थोड़ा, लेकिन उससे ज़्यादा डर है मुझे हवा से। अगर हवा ने इसे पलट दिया तो? और ऐसा हो चुका है एस्ट्रो बिस्किट के साथ। हालांकि उनका सेटअप हल्का था, मेरा सेटअप तो बहुत ही ज़्यादा भारी है, चांसेस कम हैं, इसलिए मैं सोच रहा हूँ क्यों ना रिस्क ले ही ले एक बार। हालांकि ऐसा करने के बाद मुझे नींद नहीं आएगी, पर ये करना तो पड़ेगा। ओके, तो मैंने सब कुछ कवर कर दिया है, मेरे तरफ से सब ठीक है, ये बच जाएगा। तो मैं चलता हूँ।
Far from the sun, beyond stars, I hear their song. They're coming closer, talking without sound, calling me home. Save me, I'm running out of air. I'm running out of air. I'm running out of air. I'm running out of air.